Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट सेशन लेकर आए हुए हैं, जिसमें आज से हम लोग एक मेंस की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें एमपी स्पेसिफिक जो भी आपके मेंस के अंदर सिलेबस में दिए हैं उन चीज़ों को आज से मैं कवर कराने वाला हूं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज होने वाली है और ये सीरीज दिन में रहेगी तीन बजे। तो रोज़ाना तीन बजे ये नोट कर लीजिए कि हम क्या देखेंगे, किस तरीके से हम इसको अप्रोच करेंगे। तो इसको बहुत ध्यान से कि हमारा जो सेशन रहेगा वो दिन में तीन बजे रहेगा और दिन में तीन बजे हम MPPSC के मेंस के अकॉर्डिंगली जितनी चीज़ें हैं उनको रोज़ाना कुछ ना कुछ लेकर आएंगे, जिसमें आपके सजेशंस भी जो होंगे, कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, उनमें जो भी आप लोग चीज़ें बताएंगे उस पर भी हम लोग बहुत सारी चीज़ें फ्रेम करेंगे। तो आज का जो टॉपिक लिया है मैंने वो एक आपका यूनिट नंबर फाइव से लिया है। अगर आप पेपर सिलेबस देखेंगे तो सिलेबस में आपको मिलेगा, सिलेबस का जो पेपर वन का पार्ट ए है उसकी यूनिट नंबर फाइव। इस यूनिट नंबर फाइव का जो टॉपिक्स है उसमें आपको दिया हुआ है bundela. तो bundela डायनेस्टीज के अंदर या bundela वंशों में दो पढ़ने होते हैं आपको, एक चंदेल भी पढ़ना है और एक bundela भी पढ़ना है। तो आज का जो डिस्कशन होगा सोनली वो किस पर होगा, bundela पर होगा और bundela के भी ओरिजिन पर आज हम बात करने वाले हैं। तो आज हम बहुत अच्छे से क्लियरिटी लेंगे कि एक बहुत बड़ा वंश है bundela dynasty, जिसमें आपने chhatrasal bundela का नाम सुना होगा, वीर सिंह देव bundela का नाम सुना होगा, जिन्हें chhatrasal bundela को तो ये बुंदेलखंड का शिवाजी भी कहा जाता है, केसरी की भी उपाधि दी गई है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें इनके बारे में आपने सुनी होंगी। लेकिन ये bundela dynasty के बारे में क्या क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं, ओरछा जो शहर है वो इसी डायनेस्टी से बिलोंग करता है, तो हर तरह की इंफॉर्मेशन आज हम इससे क्लैरिटी लेंगे कि भाई bundela के बारे में आपको क्या क्या पता होना चाहिए, किस तरीके से पता होना चाहिए। तो एकदम बेसिक से मैं इसको स्टार्ट करूंगा। गुड आफ्टरनून एवरीवन, जितने लोग मेरे साथ जुड़ रहे हैं, तो जितने भी एमपी के एस्पिरेंट्स हैं या आपका थोड़ा सा देखा जाए तो अभी आपने यूपीएससी का भी पेपर देखा होगा, तो यूपीएससी के पेपर में भी आप देखेंगे तो तीन क्वेश्चन एक ऐसे आए थे जो छोटी छोटी डायनेस्टी से आए थे, जिसमें चंदेल और bundela के रूलर्स के नाम दिए हुए थे। इवन यूपीएससी का पेपर आप चेक कर लीजिए, तो वहां पर भी जो है इन डायनेस्टीज का थोड़ा थोड़ा इंपैक्ट देखने मिला था इस बार। तो बहुत ही सिंपल है, बट ध्यान से इसको सुनेंगे तो आपको आखिरी तक चीज़ें समझने आ जाएंगी। तो बहुत ही सिंपल है, ऐसा कोई घबराने की जरूरत नहीं है कि bundela कौन थे क्या थे, लेकिन इनके बारे में एकदम हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे। तो गुड आफ्टरनून एवरीवन, जितने लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं इस लेक्चर को शेयर जरूर कर दीजिए, जितने भी एमपी के एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए भी और बाकी लोगों के साथ भी। तो उसके बाद हम लेक्चर प्रोसीड करते हैं। Everything is okay, please comment section में मुझे जो है थम्स अप या येस लिखकर जल्दी से भेजिए, फिर हम सेशन को प्रोसीड करते हैं। गुड आफ्टरनून आदि, और भी जितने लोग जुड़ रहे हैं मेरे साथ।
ठीक है, तो शुरू करेंगे सेशन को हम बहुत ही जल्दी, और जिसमें हम क्या पढ़ेंगे तो bundela वंश के बारे में पढ़ेंगे, bundela डायनेस्टीज के बारे में अच्छे से यहाँ पर कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। तो उससे पहले किसी भी तरह के कोई डाउट्स इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं। और आज से एक चीज़ और मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, दैट इज आंसर राइटिंग। तो इसमें जो है आपको आज जो मैं पढ़ाऊंगा उसके ऊपर आपको आंसर राइटिंग करनी है, उत्तर लेखन करना है, और इस आंसर को आपको मुझे मेल पर भेजना है। उसके बाद मैं उसको चेक करूंगा, फिर आपको रिवर्ट करूंगा। तो जितने भी बच्चे हैं आखिरी तक जरूर देखिए। आज का एक क्वेश्चन मिलेगा आपको, हो सकता है वो थ्री मार्कर हो, फाइव मार्कर हो, इलेवन मार्कर, जो हमारे एमपी में चलता है कि तीन क्वेश्चन हर यूनिट से थ्री मार्कर आते हैं और दो क्वेश्चन फाइव मार्कर आते हैं और एक क्वेश्चन इलेवन मार्कर आता है। तो हर यूनिट हमारे लिए थर्टी मार्क्स की है। तो यहाँ से हमारे पास अलग अलग पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो आंसर राइटिंग भी आज से हमको स्टार्ट करनी है धीरे धीरे। तो हर आंसर को जो भी मैं आपको क्वेश्चंस दूंगा उसके ऊपर आप आंसर्स लिखेंगे, मुझे मेल करेंगे, उसको मैं चेक करके रिवर्ट करूंगा। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। ठीक है, तो देखिए शुरू करते हैं आज हम। तो हम क्या बात कर रहे हैं, bundela dynasty की। तो बुंदेलखंड के अंदर आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डायनेस्टी हम पढ़ते हैं, जिसको कौन सा वंश कहा जाता है, bundela वंश कहा जाता है। तो भाई bundela वंश जो है या bundela dynasty जो है, इसकी आज हमें क्या बात करनी है, तो इसकी ओरिजिन की बात करनी है, इसकी उत्पत्ति की बात करनी है कि कहाँ से आए। इंडियन History में अगर पूछा जाए कि भाई ये कहाँ से स्टार्ट होते हैं, जैसे आप गुप्त पढ़ेंगे तो गुप्तों में मिलता है कि वो कुषाणों के सामंत हुआ करते थे, वो कुषाण्स के ही क्या थे, फ्यूडल्स थे, और उन्होंने इंडिपेंडेंट एम्पायर स्टैब्लिश कर लिया। अगर हम बात करेंगे हुंड्स की तो हुंड सेंट्रल एशिया से आ गए। अगर हम बात करेंगे आपका कोई भी डायनेस्टी, जैसे कि भाई आपका मौर्यन डायनेस्टी, तो मौर्यन डायनेस्टी क्या था, तो उसके पीछे अलग अलग लोगों ने मत दिए। विशाखा दत्त का कुछ मत है, कुछ जो आपके लेफ्ट राइटर्स हैं उनका कुछ मत है। तो हर कोई भी डायनेस्टी का आप देखते हैं तो ओरिजिन था। जैसे कि मौर्यन डायनेस्टी में शूद्र बोला गया उनको, या कई बुद्धिज्म और जैनिज्म लिटरेचर्स में अलग अलग रेफरेंस दिए गए। तो हर डायनेस्टी के पीछे कोई ना कोई कहानी होती है, कोई ना कोई ओरिजिन उनका छुपा होता है जो आपसे एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो हम सबसे पहले इनकी किसकी बात करेंगे, ओरिजिन की। तो ओरिजिन में शुरू करें तो ओरिजिन से पहले आपको एक डायनेस्टी आप पढ़ते हैं, राजपूत्स। जब हम मिडाइवल History चालू करते हैं, मध्यकालीन इतिहास आप पढ़ते हैं, तो वहां पर आप राजपूत के बारे में पढ़ते हैं, राजपूत पढ़ाए जाते हैं आपको। तो राजपूत में आप अलग अलग राजपूत के बारे में देखेंगे तो इसमें कौन कौन से होते हैं, तो इसी में आप प्रतिहारों के बारे में भी पढ़ते हैं, इसके अलावा चौहानों के बारे में भी पढ़ते हैं जिनको चाहमान भी कहा जाता था। इसी में एक गढ़वाल वंश के बारे में या गहड़वाल जिनको कहा जाता है, इसी में आप परमार के बारे में पढ़ते हैं, चंदेल के बारे में पढ़ते हैं। ये कुछ राजपूत डायनेस्टीज हैं जो मिडाइवल हिस्ट्री के टॉपिक्स में दी हुई हैं। अब इसी में एक डायनेस्टी है जिसका नाम है गढ़वाल डायनेस्टी। ये गढ़वाल डायनेस्टी क्या थी, तो आज का हमारा टॉपिक इसी से जुड़ा हुआ है। तो ध्यान से देखेंगे इसको, हम किसकी बात कर रहे हैं, गढ़वालों की बात कर रहे हैं। गढ़वाल कौन थे, तो देखते हैं, शुरू करते हैं इसको, समझते हैं। तो गढ़वाल अगर आप देखेंगे तो जब आपका ये उत्तर प्रदेश का जो पार्ट है, यहाँ पर एक डायनेस्टी रूल करती थी जिसका नाम है गढ़वाल डायनेस्टी या गहड़वाल डायनेस्टी। तो जो गहड़वाल थे या गढ़वाल थे, ये आपके इतने बड़े रीजन्स में फैले हुए थे और इन्हीं में एक बहुत इंपॉर्टेंट रूलर हुआ आगे चलकर, जिसने एक बैटल लड़ी थी जो आपने सुना भी होगा, battle of Chandawar. Battle of Chandawar कब लड़ा गया था? 1194 में। और 1194 में जो बैटल ऑफ चंदावर हुआ था, इसमें कौन लड़ा था? तो जयचंद लड़ा था। तो जयचंद्र जो था वो आपका गहड़वाल एक रूलर था जिसकी लड़ाई हुई थी 1194 में मोहम्मद गौरी से। तो मोहम्मद गौरी और किसकी लड़ाई हुई है? जयचंद की लड़ाई हुई। किस बैटल में हुई? 1194 के बैटल ऑफ चंदावर। ये आप लोग पढ़ते हैं मिडाइवल हिस्ट्री में। लेकिन ये जो गहड़वाल थे, इन्हीं में आपको पता होगा कि भाई जयचंद्र की जो बेटी थी संयोगिता, उनको भगा कर ले गए थे पृथ्वीराज सिंह चौहान। तो ये जो है मोहम्मद गौरी को इनवाइट कर दिया था जयचंद को, जो है नेगेटिव सेंस में आ, कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने एक तरीके से इंडिया के अंदर या बोला जाए कि जो टर्किश अटैक था उसको मदद करी, मतलब तुर्कियों को मदद करी। मोहम्मद गौरी को कहीं ना कहीं शह मिली, किसके कारण? चंदावर का जो बैटल हुआ वो तो बाद में हुआ, लेकिन जो जयचंद को एक तरीके से शह मिली और जयचंद ने जो मोहम्मद गौरी को एक तरीके से इंडिया में इनवाइट किया, पृथ्वीराज सिंह चौहान के साथ दो बैटल्स लड़ी, बैटल ऑफ तराइन, जो फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन 1191 1192, उसके पीछे कहीं ना कहीं ये जो जयचंद इनको गद्दार कहा जाता है। तो हमें वो सारी स्टोरीज पर ध्यान नहीं देना है, लेकिन रेफरेंस के लिए मैं बता रहा हूं कि वही गढ़वाल हैं ये जो हम गढ़वाल की बात कर रहे हैं। तो ये आपको देख पा रहे होंगे किस वाले रीजन्स में थे, यहाँ वाले उत्तर प्रदेश वाले रीजन में हुआ करते थे। तो इनकी जो कैपिटल थी वो कन्नौज हुआ करती थी। इन्हीं की कैपिटल क्या थी? कन्नौज हुआ करती थी। तो देखा जाए तो आपके जो भी अलग अलग डायनेस्टीज उस समय रूल कर रही थी, जब मिडाइवल हिस्ट्री आप पढ़ते हैं तो उस समय अलग अलग वंशों के बारे में पढ़ते हैं, जैसे गुर्जर प्रतिहार के बारे में पढ़ते हैं, पालों के बारे में पढ़ते हैं, राष्ट्रकूटों के बारे में पढ़ते हैं। तो उनके साथ एक व्यवस्था जुड़ी हुई थी जिसको क्या कहा जाता था? सामंती व्यवस्था। क्या बोलते थे उसको? फ्यूडल सिस्टम या सामंती व्यवस्था कहा जाता था। ये अपने क्या रखते थे? फ्यूडल्स रखते थे। इन्हीं को वेसल्स भी कहा जाता है, इन्हीं को सामंत भी कहा जाता है।
तो देखिए इनके साथ क्या होता था, सामंतों को जैसे मान लिया जाए कोई राजा यहां पर रह रहा है, अब इस राजा ने यहां की जगह जीत ली है, तो यहां पर जीतने के बाद जो भी यहां का किंग होगा, जो भी यहां का राजा होगा, उसको अपना क्या बना लेते थे, सामंत बना लेते थे, वैसल बना लेते थे कि तुम इस जगह से जो है सारी चीजें अपने हिसाब से एडमिनिस्ट्रेशन करो, अपने हिसाब से प्रशासन करो, लेकिन जब जरूरत पड़ेगी तो हम आपकी आर्मी भी यूज कर सकते हैं, रेवेन्यू भी यूज कर सकते हैं, और आपको सारे जो भी डिसीजंस होंगे वो हमारे मानने पड़ेंगे। लेकिन इसमें क्या होता है कि जब तक ये मजबूत रहता है तब तक तो ठीक, लेकिन अगर जो ओरिजिनल एम्पायर है वो वीक हो जाता है तो ये यहाँ पर अपने आप को स्ट्रांग करके इंडिपेंडेंट कर लेते हैं, अपने आप को आज़ाद कर लेते हैं। जिसके भी सामंत रहते हैं उसकी सामंती छोड़ देते हैं और खुद को एक इंडिपेंडेंट रूलर बना देते हैं। और ये हुआ इंडिया में, बहुत सारी आपको डायनेस्टीज मिलेंगी जो सामंत थे एक समय पे और एक समय पर जाकर आज़ाद हो गए। तो आज जो हम bundela पढ़ रहे हैं उनके पीछे भी कहीं ना कहीं यही बात है। तो जो गहड़वाल थे, इन गहड़वाल के ही एक सामंत थे, इन सामंतों को आज हम bundela कहते हैं। तो ये जो सामंत थे ये कहाँ के सामंत थे, अभी इनका नाम bundela नहीं होगा, उसके लिए हमें वेट करना होगा, लेकिन आपको समझ में आ रहा होगा कि भाई किस व्यवस्था की बात कर रहे हैं। तो हम बात कर रहे हैं सामंती व्यवस्था की, हम फ्यूडल जो सिस्टम है उस पर जो है बात कर रहे हैं। तो यहां पर हमारी बात हो रही है कि गहड़वाल जो थे, गढ़वाल जो थे, इनके फ्यूडल हुआ करते थे और इनके फ्यूडल में एक व्यक्ति हुआ करता था। लगभग हम बात करें 1071 में एडी में, जब तो बैटल ऑफ चंदावर भी नहीं हुआ था, उससे पहले की बात कर रहे हैं कि यहां पर आप देखेंगे तो इनके पास एक जगह थी काशी, काशी मतलब आज का वाराणसी। तो वाराणसी में क्या हुआ, तो वाराणसी के जो सामंत हुआ करते थे, वाराणसी के सामंत का मतलब जो फ्यूडल्स थे, मतलब देखिए गहड़वालों की जो एक जगह थी वो क्या थी, काशी हुआ करती थी। काशियों में इनके सामंत रहा करते थे, तो सामंत फ्यूडल को इन्होंने काशी दे के रखा था, वाराणसी दे के रखा हुआ था, यहां पर वो रूल कर रहे थे। अब इन्हीं में क्या हुआ कि भाई जो काशी में रूल चल रहा था उसमें जैसे वॉर ऑफ सक्सेशन होता है, कई जगहों पे वॉर ऑफ सक्सेशन मतलब गद्दी के लिए लड़ाई होती है, एक भाई को गद्दी मिल गई तो दूसरा भाई किसके लिए लड़ेगा कि गद्दी मुझे भी चाहिए। तो ऐसी ही घटना काशी में होती है। किसके यहाँ होती है, तो जो आपके गहड़वाल के सामंत होते हैं उन सामंतों में एक व्यक्ति होता है जिसका नाम होता है पंचम। पंचम भी कहा जाता है इसको, जगदास भी कहा जाता है, हेमकरण को भी कहा जाता है। तो हेमकरण, जगदास या पंचम को क्या होता है, जो उस जगह पे काशी की जगह मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पाती है, तो वो काफी निराश हो जाता है कि भाई मैं जो हूं अगला यहाँ का शासक है, मुझे भी कुछ भूमि मिलनी चाहिए थी, लेकिन उसको थोड़ा सा निष्कासित सा फील होता है। तो यहां से हमारी कहानी शुरू होती है। तो गुड आफ्टरनून और भी लोग जो जुड़ रहे हैं तो ध्यान से यहाँ पे सुनेंगे तो समझ में आ रहा होगा आपको यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं। सबसे पहले गहड़वाल की, गहड़वाल के ही सामंत हुआ करते थे और गहड़वाल वंश जो था वो क्या था, तो एक राजपूत वंशों में से एक वंश गहड़वाल था, जिसमें एक फेमस रूलर रहे कौन, तो आपका जयचंद्र है। वैसे यशोविग्रह का नाम भी आता है और भी बहुत सारे शासक हैं इसमें। तो इन्हीं के सामंतों में एक सामंत थे जिनके पास कहाँ की जागीर हुआ करती थी, तो काशी की जागीर हुआ करती थी। इस काशी की जागीर में एक राजा हुए जिनका नाम था पंचम हेमकरण या जगदास। इनको क्या नहीं मिला, इनको काशी की सामंती नहीं मिली। मतलब काशी के अंदर ये सामंत जो बने हुए थे तो इनके भाइयों में लड़ाई हुई और इनके भाइयों में लड़ाई होने के बाद इनको काशी से क्या कर दिया गया, निष्कासित कर दिया गया, एक्सपेल कर दिया गया। तो बेसिकली जब इनको काशी नहीं मिला तो इनको काफी दुख हुआ। और जो इन लोग थे जो इनके ही क्या कहलाते थे, तो इनके ही सामंत कहलाते थे। तो इनको पहले विंध्येला बोला जाता था। ध्यान से सुनेंगे, यहां पर पूरी चीजें आपकी कनेक्ट होंगी। इनको विंध्याला या विंध्येला कहा जाता था। तो ये जो विंध्याला या विंध्येला इनको इसलिए कहा जाता था क्योंकि इनकी कुल देवी थी। इनकी कुल देवी का क्या नाम था, जैसे हर जगह पर एक कुल देवी होती है, तो इनकी कुलदेवी जो कहा जाता है, इनकी कुलदेवी बताई जाती है कि विंध्यवासिनी देवी थी। इनकी ही कुल देवी का क्या नाम है, तो याद रखेंगे विंध्यवासिनी देवी थी। अब हो क्या रहा है कि भाई यहां पर गढ़वाल शासन कर रहे हैं, गढ़वाल के ही सामंत कहाँ रह रहे हैं, काशी में रह रहे हैं, जिनको विंध्येला भी कहा जाता है। तो विंध्येला के भाइयों में आपस में गद्दी के लिए लड़ाई हो रही है, वॉर ऑफ सक्सेशन हो रहा है। और वॉर ऑफ सक्सेशन में क्या होता है, तो वॉर ऑफ सक्सेशन में ये देखने मिलता है कि भाई जो पंचम होता है इसको निष्कासित कर दिया जाता है, इसको कोई भी भूमि नहीं मिलती काशी की, वाराणसी में इसको कोई भी तरह से नहीं पूछा जाता। तो जब नहीं पूछा जाता तो इसको काफी दुख होता है। तो ये जो इनकी कुल देवी होती है जिनका नाम क्या है, विंध्यवासिनी देवी है। ठीक है, देखिए ध्यान से देखिए लेक्चर, कोई भी डाउट आएगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन ओपन है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो ध्यान से समझिए, सारी चीजें कनेक्ट होंगी, आखिरी में आप लोग जो है इसके आंसर्स दे पाएंगे। और जैसा मैंने बोला है आज से हम मेंस राइटिंग का प्रोग्राम स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप लोग ध्यान से देखिए इसको, तब जाकर आप मेंस का आंसर लिख पाएंगे। लेकिन यह है कि अगर आज की क्लास आपने देखी होगी तो आप आंसर आसानी से लिख पाएंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ध्यान से समझिए, गहड़वाल थे, गहड़वालों के सामंत विंध्येला थे, विंध्येला काशी पर शासन कर रहे थे, वाराणसी पर शासन कर रहे थे। लेकिन उसी में आगे चलकर पंचम जो थे इनको गद्दी नहीं मिलती, इनको निष्कासित कर दिया जाता है। तो ये काफी दुखी होकर इनकी कुल देवी जो थी विंध्यवासिनी देवी, देखिए विंध्यवासिनी देवी का जो मंदिर है वो दो जगह पर है। अगर आज आप एमपी में देखेंगे तो एमपी में एक जगह है जिसको कहा जाता है सलकनपुर, सलकनपुर जो है वहां पर भी विंध्यवासिनी कहा जाता है उनको। और विंध्यवासिनी क्यों है? तो विंध्याचल पर्वत के ऊपर ये विराजमान होती हैं। लेकिन जो ओरिजिनल विंध्यवासिनी देवी का मंदिर है वो है मिर्जापुर में, और मिर्जापुर का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा। तो मिर्जापुर जो है, मिर्जापुर में कौन होती थी? विंध्यवासिनी देवी, जो किनकी कुल देवी हुआ करती थी। ये जो वाराणसी या बनारस में शासन कर रहे थे, जो किसके सामंत थे? गहड़वालों के या गहड़वाल के। तो उनमें से जब पंचम को गद्दी नहीं मिली तो ये कहाँ चला गया? विंध्यवासिनी देवी के मंदिर चला गया। और विंध्यवासिनी देवी के मंदिर में बैठकर जो है तपस्या करने लगा और इसने जो है बहुत ज्यादा एक्सट्रीम पेनेंस किया। जो एक्सट्रीम पेनेंस करने के बाद, पेनेंस का मतलब कि बहुत ज्यादा कठिन तपस्या कर रहा था वहां पर कि इसको जो है राजपाट नहीं मिला है, और फाइनली ये अपनी बलि देने वाला था, अपना सेक्रीफाइस करने वाला था। तो जैसे ही बताया जाता है कि ये अपने गले के पास जो है कटार लेकर आया, तो इसकी जैसे ही खून की बूंद गिरी तो वहां पर विंध्यवासिनी देवी प्रकट हो गई। और विंध्यवासिनी देवी ने इनको आशीर्वाद दिया कि आगे चलकर आपका ही जो वंश होगा वो काफी प्रतापी होगा। अभी आप राजपाट के लिए इतना निराश हो रहे हैं, लेकिन आप बहुत ज्यादा प्रतापी शासकों के ही जो है जन्मदाता कहलाएंगे। तो ये आशीर्वाद किसको मिला? पंचम को मिला। जो हम बात कर रहे थे पंचम हेमकर्ण। तो हेमकर्ण ने तपस्या करी किसकी? ये तपस्या जो थी मतलब एक तरीके से वो इतना निराश हो चुका था कि अपने प्राण ही त्यागने वाला था। तो प्राण त्यागने के लिए वो मिर्जापुर के विंध्यवासिनी मंदिर पहुंच गया था। और विंध्यवासिनी देवी के जब गला काटने ही वाला था, इसकी खून की एक बूंद जब गिरी थी तो उस बूंद के कारण विंध्यवासिनी देवी वहां पे प्रकट हो गई थी। और इस खून की बूंद के कारण, इस बूंद के कारण इनको bundela कहा गया। तो bundela नाम जो पड़ता है वो दो चीजों के कारण पड़ता है। एक चीज कही जाती है ये पहले से विंध्य पर्वत के आसपास रहा करते थे, तो इसलिए इनको विंध्याला कहा जाता था या विंध्येला कहा जाता था। और विंध्येला से नाम जो है अपभ्रंश होकर जो नाम बिगड़ता जाता है, तो विंध्येला से नाम बिगड़कर क्या हो गया? bundela हो गया। दूसरी जो कहानी मैंने आपको मिथिकल बताई कि जो हेमकर्ण था कहाँ गया था? विंध्यवासिनी देवी के मंदिर मिर्जापुर में, वहां पर काशी से विंध्यवासिनी देवी के मंदिर गया है। वहां पर जब उसकी खून की बूंद गिरी है तो उस बूंद के कारण ये लोग क्या कहलाने लगे? bundela कहलाने लगे। जिनकी कुल देवी क्या थी? तो इनकी कुल देवी कौन थी? विंध्यवासिनी देवी हुआ करती थी। यहां तक आपको बात समझने आ रही होगी। इसके बाद ये क्या होता है, तो जो आपके हेमकर्ण होते हैं, जगदास होते हैं, हेमकर्ण जिनको हम क्या कह रहे हैं, जगदास नाम है इनका, इन्हीं को पंचम कहा जाता है। तो पंचम को जब आशीर्वाद मिल जाता है विंध्यवासिनी देवी से, तो ये उत्तर प्रदेश के जालौन में आकर बस जाते हैं। उत्तर प्रदेश के जालौन में, ये बुंदेलखंड का ही क्षेत्र है जालौन, यहां पर एक जगह है आज भी जिसको बोला जाता है मऊ माहोनी। तो ये कहां आकर बस जाते हैं?
मऊ महोनी एक जगह है, कहां पर? तो जालौन, जालौन जिला कहां आ जाता है? तो उत्तर प्रदेश के जिले में आकर बस जाते हैं। कौन? तो हेमकरण जगदास या पंचम, इनका एक ही नाम है। तो ये आकर बस जा रहे हैं कहां पर, कब? जब विंध्यवासिनी देवी से इनको आशीर्वाद मिल जा रहा है कि इनका जो वंश होगा वो काफी प्रतापी वंश होगा, और बूंद के गिरने से बुंदेला पड़ा। दूसरा मैंने कारण आपको बताया कि विंध्यला के कारण भी इनको बुंदेला कहा जाने लगा। तो बात समझने आ रही होगी आपको। बिल्कुल, एक जो मंदिर है विंध्यवासिनी देवी का सलकनपुर में, वो सीहोर में है, लेकिन ये जो इन्होंने सबसे पहले जो गए थे ये मिर्जापुर के विंध्यवासिनी देवी के मंदिर, काफी फेमस मंदिर है मिर्जापुर का, तो वहां पर इन्होंने जो है काफी तपस्या करी थी। जब अपना गला काटने वाले थे तो बूंद के गिरने के कारण बुंदेला हुए। तो ये आपको एक जो एक बेसिक स्टोरी है वो पता चल गई इनकी। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये सारी चीजें हम लोग किस आधार पर कह रहे हैं, हमको कहीं ना कहीं से तो पता चला होगा कि हम ये कहानी कहाँ लिखी हुई है, या आपसे पूछा जाए तो आप एग्जाम में सोर्स क्या डालेंगे, तो सोर्स डालेंगे कि भाई जो छत्रसाल थे, महाराजा छत्रसाल हुए हैं। आगे चलकर आप जब bundela dynasty पढ़ेंगे तो इसमें बहुत सारे रूलर्स को मैं अभी आपको पढ़ाऊंगा, जिनमें आप रुद्र प्रताप बुंदेला पढ़ेंगे, भारती चंद्र बुंदेला, मधुकर शाह बुंदेला, वीर सिंह देव बुंदेला, राम शाह बुंदेला, जूजर सिंह, हरदेव, ऐसे और भी उद्योत सिंह हैं। ऐसे ही आगे चलकर इसमें लड़ाई सरकार जो जिनको विक्टोरिया कहा जाता है ओरछा की, इसके अलावा आगे चलकर चंपत राय हुए, और चंपत राय के ही आगे जो वंश में कौन हुए हैं तो राजा छत्रसाल हुए हैं, जिनको शिवाजी कहा जाता था। कहाँ का? बुंदेलखंड का शिवाजी कहा जाता है, जिन्होंने छतरपुर भी जिनके नाम पर है वो छत्रशाली हैं। तो इन छत्रसाल के राजकवि थे, मतलब इनके दरबारी कवि थे, इनके कोर्ट में रहते थे, जिनका नाम था गोरेलाल या लाल कवि। इनकी बुक में जब इन्होंने बहुत सारी बुक लिखी है, आगे उसको भी डिस्कस करेंगे, इन बुक्स में जो बुंदेला का ओरिजिन की कहानी दी गई है वो मैंने आपको सुनाई है। तो अभी जो हमने बात करी कि गहड़वाल के ही ये क्या थे, गहड़वाल के ही सामंत थे, काशी में रहा करते थे। काशी के सामंतों में पंचम को जब जगह नहीं मिली तो निष्कासित होकर मिर्जापुर गए। मिर्जापुर में विंध्यवासिनी देवी के मंदिर में जो है अपना प्राण त्यागने वाले थे, आशीर्वाद मिला कि भाई आप बहुत प्रतापी शासक होंगे। तो ये जो है वहां से जालौन आकर बस गए। और जालौन में कहाँ बताया मैंने, तो महू माहोनी एक जगह है, इसका नाम याद रखेंगे क्योंकि सीधे सीधे क्वेश्चन आएगा कि इनकी इनिशियल कैपिटल क्या थी, तो इनकी इनिशियल कैपिटल महू माहोनी थी। कहां पर? जालौन में। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है विकास। तो यहां तक समझने आ रही हैं चीजें आप लोगों को, जो भी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, यहां तक क्लैरिटी है, कोई तरह का डाउट तो नहीं आ रहा आप लोगों को? तो ये जितनी भी चीजें मैंने बात करी हैं ये किसके आधार पर बात करी हैं, तो गोरेलाल जी ने जो अपनी किताब लिखी, राजा छत्रसाल के दरबारी कवि थे, तो उन्होंने ये बताया कि भाई बुंदेलाओं की उत्पत्ति कुछ इस तरीके से हुई थी। ये तो बहुत बाद में हुए, महाराजा छत्रसाल जो हुए वो काफी बाद में हुए, मतलब औरंगजेब के समय जो है बताया जाता है कि ये हुए थे। तो औरंगजेब का ही समय मिलेगा आपको 1658, तो 1658 के बाद है, लेकिन हमारी कहानी शुरू हो रही है 1071 के आसपास। तो जब चंदावर पर जो बैटल हुआ है वो ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ, 1194 में हुआ। तो जयचंद्र गहड़वाल वंश पुराना था, तो छह सात सौ साल पहले ये वंश चालू हुआ था। बिल्कुल मध्य प्रदेश का छतरपुर कहा जाता है गढ़। तो इनको अभी आप समझेंगे कि और कहां कहां जगह है, क्लियर है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, ये हमको सोर्स मिल गया। अब देखिए क्या होता है कि ये जो है उत्तर प्रदेश में अगर आप देखेंगे तो एक जगह है जिसको कहा जाता है क्या, जालौन। जालौन की लोकेशन देख लीजिए, जालौन कहाँ आता है। तो यहां पर आपने देखा है ये झांसी लिखा हुआ है, हमीरपुर है, उरई है, कोंच है, माधोगढ़ है। तो यहीं पर लगता है आपका, देखा जाए तो बुंदेलखंड का जो क्षेत्र है ना, बुंदेलखंड, कुछ जिले बुंदेलखंड के यूपी में आते हैं, कुछ एमपी में आते हैं, तो इनको कंबाइनली हम बुंदेलखंड कहते हैं। जब मायावती जी की सरकार बनी थी उत्तर प्रदेश में, तो उन्होंने सबसे पहले जो है एक अलग बुंदेलखंड राज्य बनाने की जो है मांग को भी प्रस्तावित किया था। तो कई बार ये मूवमेंट होता रहता है कि बुंदेलखंड को अलग किया जाए। तो बुंदेलखंड में कई जिले हैं जो कहाँ आ जाते हैं, उत्तर प्रदेश में आ जाते हैं, कई मध्य प्रदेश में आ जाते हैं। जैसे यहाँ आपको जालौन दिख रहा है, कालपी दिख रहा है, उरई दिख रहा है, कूंच दिख रहा है, झांसी दिख रहा है, हमीरपुर दिख रहा है, बांदा दिख रहा है, चित्रकूट है। इसके अलावा मध्य प्रदेश में अगर हम दतिया की बात करें, टीकमगढ़ की बात करें, निवाड़ी की बात करें, छतरपुर, दमोह, पन्ना और सागर, ये वाला जो रीजन है ये पूरा का पूरा क्या कहलाता है, बुंदेलखंड कहलाता है। तो इनिशियल जगह में जो एक जगह है मैंने आपको बता दी, मऊ माहोनी, यहां पर आकर कौन बस गए हैं, तो हेमकरण यहां आकर बस गया है। तो हेमकरण का वंश यहां से चालू हो जाता है और इनको ही क्या कह रहे हैं हम, बूंद से ये क्या बन गए, bundela बन गए। इन्होंने एक खून की बूंद गिराई थी कहां पर, विंध्यवासिनी देवी के मंदिर में, तो उस बूंद के कारण इनको क्या कहा जाने लगा, इनको bundela कहा जाने लगा। तो देखिए यहां तक चीजें क्लियर हो रही हैं। अब हम बात करते हैं एक एक चीज। तो सबसे पहले इनमें जो जिसने ये पूरी प्रार्थना करी वो व्यक्ति कौन था, तो वो कौन था, जगदास था, जिसका नाम हेमकरण या आपका पंचम कहा गया, जिन्होंने इनको लाकर कहां बसा दिया, तो महू माहोनी में बसा दिया। इसके बाद इसी के वंश में आगे चलकर हुए अर्जुन पाल। अब अर्जुन पाल इसी वंश में हुए, मतलब जगदास के ही आगे बेटे हुए, उनके बेटे हुए, फिर जो है अर्जुन पाल इन्हीं वंश में आकर हुए। तो bundela के अंदर, bundela अभी कहां पर है, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि bundela अभी जो है जगदास महू माहोनी में है, और महू माहोनी कहाँ है, तो महू माहोनी आपको पता चल गया जालौन में है। जालौन उत्तर प्रदेश में बुंदेलखंड का ही क्षेत्र है, वहां आकर बस गए। इसी वंश में आगे चलकर कौन हुए, अर्जुन पाल। अर्जुन पाल के दो बेटे हुए, इन बेटे में एक बेटा हुआ जिसका नाम था वीरपाल। अब वीरपाल को गद्दी मिल गई, लेकिन इनका एक और पराक्रमी बेटा था जिसका नाम था सोहनपाल। सोहनपाल काफी योद्धा था, वॉरियर था।
तो देखिए यहां पर क्या बात हो रही है कि देखा जाए तो अभी ये महू माहोनी में ही है, लेकिन अर्जुन पाल का जो बेटा था वीरपाल, उसको गद्दी मिल जाती है, लेकिन सोहन पाल को इसका खेद होता है कि भाई मुझे गद्दी नहीं मिली गई है। तो ये वीरपाल इनको निष्कासित कर देता है। जैसे आपने, मैंने आपको कहानी बताई थी जगदास, जगदास को निष्कासित कर देते हैं इन्हीं का वॉर ऑफ सक्सेशन में, तो इनके भाई इनको निकाल देते हैं, तभी तो वो कहाँ गए थे, विंध्यवासिनी देवी के मंदिर गए थे, अपनी जान ही देने वाले थे कि राजपाट से तो निष्कासित कर दिया। यही चीज होती है किसके साथ, वीरपाल के साथ। वीरपाल भी सोहनपाल को निकाल देता है, उसको डर रहता है कि ये काफी योद्धा है, काफी वॉरियर है, तो कल की डेट में मुझे ही मारकर गद्दी हासिल कर लेगा। तो यहां से जो है सोहनपाल जो है एक जगह आकर बस जाते हैं, मतलब सोहनपाल को यहां से जगह जो है छोड़नी पड़ती है। तो सोहनपाल की कहानी यहां से शुरू होती है। और सोहनपाल जो है ये देखा जाए तो बुंदेलाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट शासक हुए। मतलब जो बुंदेलखंड में एग्जैक्टली आज के जो बुंदेलखंड में एंट्री होने की जो कहानी है वो किससे जुड़ी हुई थी है, सोहनपाल से। तो सोहनपाल से गद्दी कौन छीन लेता है, वीरपाल। और वीरपाल इनको क्या कर देता है, निष्कासित कर देता है, एक्सपेल्ड कर देता है। तो इसके बाद ये क्या होता है, अगर आज का एमपी का मैप देखा जाए तो इसको थोड़ा सा इस तरीके से देखिए तो समझ में आएगा आपको। यहां पर आपका आज की डेट में एक जगह है जो टीकमगढ़ कहलाती थी। इस टीकमगढ़ से ही एक डिस्ट्रिक्ट निकलकर बन गया है जिसका नाम है निवाड़ी। ये सब उत्तर प्रदेश को टच करते हैं। ये पूरा का पूरा पार्ट जो है यहां वाला, इसी को आप क्या कह देते हैं, बुंदेलखंड कह देते हैं। तो ध्यान से समझिए, ये उत्तर प्रदेश में एक जगह थी जिसका नाम क्या था, जालौन। ये जालौन में रहा करते थे। अब जालौन के महू माहोनी से किसको निकाल दिया गया है, सोहनपाल को निकाल दिया गया है। तो भाई टीकमगढ़ का जो क्षेत्र था उस समय, अब तो निवाड़ी वाला जो क्षेत्र है वो हो गया है, लेकिन टीकमगढ़ में एक जगह हुआ करती थी जिसको कहा जाता था गढ़कुडर। तो जो गढ़कुडर था, ध्यान से समझिए यहाँ पे, जो गढ़कुडर हुआ करता था, इस गढ़कुडर पर एक रूलर रूल करते थे जिनको कहा जाता था खंगार शासक। कौन रूल करते थे? खंगार रूलर रूल करते थे। तो यहां तक बात समझिए ध्यान से कि क्या है कि गढ़कुडर पर एक रूलर रूल कर रहे हैं जिनको खंगार शासक कहा जाता था। ये खंगार जो थे कई जगहों पर युद्ध लड़ने जाते थे, कभी पृथ्वीराज सिंह चौहान चौहानों की तरफ से लड़ते थे। तो ये इनको बहुत बड़ी राजपूत नहीं जाति माना जाता था, निम्न जाति के माने जाते थे, छोटी जाति के माना जाते थे, लेकिन युद्ध लड़ते थे तो काफी योद्धा हुआ करते थे खंगार। तो खंगार शासक था जिसका नाम था हुरमत सिंह। ध्यान से सुनिए यहां पर तो चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी, बस पांच मिनट में ये चीजें समझ में आ जाएंगी।
समझ में आ रहा होगा आपको। सबसे पहले हमने हेमकरण की कहानी करी। हेमकरण कहाँ आकर बस गया? जालौन में, मऊ मावनी में। इसी में आगे चलकर अर्जुन पाल हुआ। अर्जुन पाल का जो बेटा था वीरपाल, वीरपाल को गद्दी मिल गई, लेकिन वीरपाल ने किसको निकाल दिया, निष्कासित कर दिया? सोहन पाल को। सोहन पाल को इसका बदला लेना था, तो सोहन पाल ने क्या किया? तो सोहन पाल ने मदद मांगी किससे? गढ़कुडर के शासक, खंगार शासक, जिसका नाम था हुरमत सिंह। इसको नाग भी कहा जाता था, इसका एक नाम नाग भी मिलता है। हुरमत सिंह का ही एक नाम नाग भी मिलेगा, तो कंफ्यूज नहीं होइएगा। तो जो हुरमत सिंह नाग हुआ करते थे, इनसे मदद मांगी किसने? सोहन पाल ने। तो इन्होंने बोला हम मदद तो कर देंगे आपकी, कि आपको राजपाट दिलाने में, लेकिन हुरमत सिंह ने एक डिमांड रख दी। हुरमत सिंह ने कहा कि आप जो है अपनी बेटी की शादी मेरे बेटे से करवा दीजिए, जब बेटी की शादी मेरे से हो जाएगी तो हमारा वंश भी बड़ा कहलाएगा, जैसे होता है ये सामाजिक व्यवस्था में। तो ये चाहते थे कि भाई ये थोड़े निम्न जाति के हैं तो इनका जो विवाह संबंध है वो बुंदेलाओं से हो जाएगा, तो इनकी भी साख जो है सोसाइटी में हो जाएगी, समाज में हो जाएगी। तो खंगार शासक हुरमत सिंह ने ये डिमांड रख दी किसके सामने? ये रखी सोहनपाल की। तो सोहनपाल का दिमाग यहाँ पर और खराब हो गया कि हम तुमसे मदद मांग रहे हैं, तुम विवाह प्रस्ताव रख रहे हो। तो इसके बाद जो है सोहनपाल क्या करता है, कई शासकों से मदद लेता है। इन शासकों में जो है इस समय परमार शासक भी होते हैं, चौहान शासक भी होते हैं, और भी उत्तर प्रदेश में छोटे छोटे और जो शासक होते हैं उनसे ये मदद मांगता है कि भाई ये जो गढ़कुडर का रूलर है ये तो काफी हमसे तेज चल रहा है, हमसे जो है हमारी बात नहीं मान रहा है। तो इस पर जो है गढ़कुडर के शासक पर ही क्या कर देते हैं, अटैक कर देते हैं। एक कहानी ये भी मिलती है कि हुरमत सिंह इन पे अटैक कर देता है क्योंकि ये बेटी की शादी नहीं करवा रहे होते। लेकिन इनको एक व्यक्ति मदद करता है जिसका नाम है पुण्यपाल। ये पवार रहता है। तो पुण्यपाल से जो है ये मदद लेते हैं सोहनपाल, और पुण्यपाल और सोहनपाल मिलकर ये गढ़कुडर के शासक हुरमत सिंह की हत्या कर देते हैं, मार देते हैं इसको युद्ध में। और जब मरने के बाद इनके यहाँ छोटे छोटे जो बच्चे बचते हैं उनको ये जो है उसके बाद युद्ध विराम लगाया जाता है, मतलब सबको मार देते हैं ये जितने भी खंगार होते हैं पुण्यपाल की मदद से। तो ये जितने वहां पर बचे लोग होते हैं उनको कहा जाता है कि भाई आप बुंदेलाओं के सेवक बन जाओ। तो गढ़कुडर पर पूरा कब्जा हो जाता है किसका? सोहनपाल का। तो सोहनपाल की एंट्री हो जाती है कहां पर? गढ़कुडर पर। इस पर एमपीपीएससी एक बार क्वेश्चन पूछ चुका है कि भाई जो आपकी बुंदेलाओं की एक राजधानी कौन सी हुआ करती थी, तो गढ़कुडर भी हुआ करती थी। तो गढ़कुडर कौन लेकर आया? सोहनपाल लेकर आया। सोहनपाल ने किसको हरा दिया? हुरमत सिंह को हरा दिया, जो खंगार शासक था, जो खंगार रूलर था। क्यों हरा दिया था? क्योंकि इन्होंने मदद मांगी थी किसको हटाने के लिए? वीरपाल को महू माहोनी में। लेकिन उसने मदद नहीं करी, उसकी जगह उसकी बेटी का ही हाथ मांगा। इस पर जो है उनके बीच में जो भी कहा सुनी हुई, उसके बाद युद्ध हुआ। बाद में इन्होंने पुण्यपाल की मदद से किसको मार दिया है? खंगार शासक हुरमत सिंह को मार दिया और गढ़कुडर पर पूरी तरह से कब्जा हो गया। और गढ़कुडर के अंदर जो खंगार कुछ बच्चे रह गए थे, कुछ महिलाएं रह गई थी, उनको सेवक के तौर पर बुंदेलाओं की तरह छोड़ दिया गया और वो हमेशा से बुंदेलाओं के सेवक ही रहे। तो यहां से ये चीज आपको समझ में आई होगी कि भाई गढ़कुडर पर कौन आ गया है, तो गढ़कुडर पर सोहनपाल आ गया है। तो किसको हटाकर आया है, तो हुरमत सिंह जो खंगार शासक था उसको हटाकर आ गया है। किसकी मदद से आया है, तो पुण्यपाल की मदद से आया और पुण्यपाल के साथ अपनी बेटी की शादी करवा देता है सोहनपाल। तो सोहनपाल जो है क्या बन जाता है, सन इन लॉ बन जाता है, दामाद बन जाता है किसका, पुण्यपाल दामाद बन जाता है सोहनपाल का। तो सोहनपाल के साथ मैट्रिमोनियल अलायंस हो जाता है। ये भी मैट्रिमोनियल अलायंस ही करना चाह रहा था, इसके कारण युद्ध लड़ना पड़ा और युद्ध लड़ने के बाद जो है इनको क्या जगह खोनी पड़ी, तो इनके पास जो ये आज भी आप जाएंगे तो गढ़कुडार या गढ़कुंडार जिसको कहा जाता है, ये आज भी टीकमगढ़ में ये जगह है, गढ़कुंडार का जो किला है वहां पर कब्जा हो जाता है सोहनपाल का और सोहनपाल जो है फिर गढ़कुडर में ही बस जाते हैं। तो बुंदेलाओं की एंट्री मध्य प्रदेश के जो इस वाले क्षेत्र में है, मतलब बुंदेलखंड के क्षेत्र में, ये कहाँ आ जाते हैं, तो गढ़कुंडार में आ जाते हैं। और इन्हीं में आगे चलकर एक शासक हुए जिनका, जिनको बोला जाता है कि जिन्होंने 1531 के अराउंड जो है एक और नए शहर की स्थापना करी थी जो ओरछा कहलाती है। तो यहां तक चीजें आपको समझने आ रही होंगी कि इनकी एंट्री कहां हो गई है, गढ़कुंडार में हो गई है। तो देख लीजिए ध्यान से, ये जो गढ़कुंडार है या गढ़कुंडर है, इस पर कौन आ गए हैं, तो सोहनपाल आ गए हैं। तो देखिए सबसे पहले जो जगदास था या हेमकरण था, उसके समय कैपिटल क्या थी, तो उसके समय कैपिटल महू माहोनी थी, जो कि कहां आ जाती थी, जालौन में आ जाती थी। और फिर जालौन से ये किस तरफ आ गए, गढ़कुडर पे आ गए। किसको हराकर आ गए, तो हुरमत सिंह को, जो खंगार शासक था, और पुण्यपाल की मदद से। और पुण्यपाल की बेटी की शादी हो जाती है सोहनपाल से। अब इस सोहनपाल के ही वंश में आगे चलकर एक बहुत फेमस रूलर हुए जिनका नाम था रुद्र प्रताप बुंदेला, रुद्र प्रताप सिंह बुंदेला। और बुंदेला रूलर्स में जो आप लोग पढ़ते हैं मेनली सारी बुक्स में आपको मिलेगी कहानी कहां से, रुद्र प्रताप बुंदेला से ही। रुद्र प्रताप बुंदेला की दो राजधानियां थी, एक थी गढ़कुंडर और दूसरी कौन सी थी, तो गढ़कुंडर के साथ साथ उन्होंने ही ओरछा बनवाया था। तो यही जो वीर रुद्र प्रताप बुंदेला है, इन्हीं के द्वारा एक नया राजधानी भी बनाई गई। दो राजधानी हो गई थी किनकी, तो बुंदेलाओं की दो राजधानी हो गई, एक ओरछा हो गई, एक गढ़कुंडर हो गई। लेकिन गढ़कुंडर लेकर कौन आया, तो सोहनपाल लेकर आ गया। तो यहां तक आपको बात समझ में आ रही होगी कि किस तरीके से बुंदेलाओं की एंट्री हो रही है यहाँ पे। तो बुंदेलाओं की जो अलग अलग है, पहले कहाँ थे, तो काशी में थे, काशी से निष्कासित हुए, महू माहोनी में आए, महू माहोनी से निकले तो गढ़कुडर पे हुआ, गढ़कुडर के बाद एक और शहर बसा दिया जिसका नाम क्या था, तो उसी का नाम था ओरछा। तो यहाँ तक कहानी क्लियर हो गई है। तो ये जो है आज ओरछा जो है इनकी राजधानी रही है, लेकिन हम यहाँ पर बहुत सारे बुंदेला पढ़ते हैं, हमें जो एग्जाम्स में आते हैं वो अलग अलग बुंदेलाज आते हैं। इसमें ये कहानी कहाँ से शुरू होती है, रुद्र प्रताप बुंदेला से होती है। तो इनकी जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है वो रुद्र प्रताप बुंदेला से आप पढ़ते हैं।
आज की क्लास जो है वो किसके आधार पर है? ओरिजिन के आधार पर है, उत्पत्ति के ऊपर है। तो आपको मैंने इनकी उत्पत्ति तक की कहानी यहां पर बता दी है। अब जो बात करेंगे हम वो क्या होगी, इनके नामकरण की। तो देखा जाए तो इनके कई अलग अलग नाम मिलते हैं। तो एक नाम तो मैंने बताया इनको कि ये विंध्या विंध्याचल पहाड़ी पर थे, विंध्य रेंजेस पे थे। देखिए यहाँ पर हम इनके नामकरण की बात कर रहे हैं, ये सब पर क्वेश्चन आते हैं। तो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से हर चीज़ हमारे लिए ज़रूरी है। अगर सिलेबस में दिया है तो हर तरह की चीज़ हमारी क्लैरिटी होगी तो हम इस पे आंसर लिख पाएंगे। तो मुझे यहाँ तक बताइए कि ओरिजिन जो अभी मैंने आपको बताया है, इस ओरिजिन में कि इनकी उत्पत्ति की कहानी क्या थी, कहाँ कहाँ से जुड़े हुए थे, यहाँ तक क्लियर है कि नहीं है? फिर आगे हम कहानी बढ़ते हैं। बिल्कुल चौहानों के बारे में भी अभी, चंदेलों के बारे में भी पढ़ाऊंगा मैं, तो आगे उन पर भी जो है डिस्कशन होगा हमारा। यहां तक क्लियर है सभी को? तो देखिए ये जो है मैं बोल रहा हूं कि विंध्य पहाड़ियों के आसपास रहा करते थे। मिर्जापुर का जो विंध्यवासिनी का देवी है वो भी कहां पर है? तो विंध्य पहाड़ियों के आसपास है। तो इनको इसलिए विंध्येला कहा जाता था, लेकिन वहां बूंदगिरी तो बन गया bundela. इसके अलावा बताया जाता है काशी में, काशी के समय ही इनको एक नाम मिला हुआ था ग्रह निवार। अब ये ग्रह निवार क्यों मिला हुआ है नाम, ये भी ध्यान से समझ लीजिए। इन पर बोला जाता था जो ये काशी में ही शासन करते थे, तो जब ये काशी में जो रूल करते थे तो काशी के समय इनके जितने भी वंशज थे उन पे कहा गया था कि भाई आपको ग्रह दोष है, तो इन्होंने ग्रह दोष की पूजा करवाई थी कहां पर, काशी में। तो इनको उस समय ग्रह निवार के नाम से भी जाना जाता था। तो अगर पेपर में आ जाए ग्रह निवार कौन थे तो भी याद रखिएगा आप, और एग्जाम्स में अलग से लिख भी देंगे कि भाई इनको ग्रह निवार भी कहा जाता था, तो आपका एक एक्स्ट्रा पॉइंट होगा। तो समझ में आ रहा होगा, एक नाम विंध्येला है, विंध्याचल पर्वत पर रहने के कारण, विंध्याचल श्रेणी के आसपास रहने के कारण काशी में एक पूजा करवाई थी ग्रह निवार की, तो इसलिए इनको ग्रह निवार भी कहा जाता है। दूसरा जो नाम मिलता है वो ये बताया जाता है कि भगवान राम के जो बड़े पुत्र थे, मतलब लॉर्ड के जो एल्डेस्ट सन है जिनका नाम है लव, तो इनको लव का वंशज कहा जाता है। ये भी बहुत ध्यान से याद रखेंगे। आज पूरे भारत में एक ही ऐसी जगह है जहां पर भगवान राम को राजा जैसे पूजा जाता है, जो कि ओरछा में राजा राम सरकार का मंदिर है। और वो किस वंश से जुड़ा हुआ है, तो वो वंश भी bundela वंश ही है। तो इनको याद रखेंगे किस वंश से जुड़े हुए थे, तो ये इनको बताया गया भगवान राम के बड़े पुत्र लव के ये वंशज कहे जाते हैं। तीसरा नाम मैं आपको बता ही चुका हूं bundela, और इन्हीं bundela के कारण आज एक जगह का नाम क्या पड़ चुका है, बुंदेलखंड पड़ चुका है। पहले इसको ही क्या कहा जाता था, जेजाक कहा जाता था, जेजाक भुक्ति कहा जाता था।
बुंदेलखंड का पुराना नाम मिलेगा आपको जेजाक भुक्ति, जो जय शक्ति के नाम पे था। अब ये जय शक्ति कौन था, तो जब मैं चंदेल पढ़ाऊंगा तब आपको बताऊंगा कि जय शक्ति के कारण जो है होता है। आज हमारा डिस्कशन bundela के ऊपर है तो bundela समझ रहे हैं, लेकिन आ जाएगी आपको चीज समझने। तो इनके नाम आपको याद रखने हैं। क्या क्या नाम बता दिए मैंने, विंध्येला बता दिया, ग्रह निवार की पूजा करवाई गई थी तो ग्रह निवार भी कहा जाता है। किसके वंशज कहलाते हैं, तो लव के वंशज कहलाते हैं। लव कौन, तो भगवान राम के ज्येष्ठ पुत्र लव के वंशज होने के कारण इनको इससे भी जाना जाता है। और तीसरा बूंद के कारण bundela पड़े, या कई जगहों पे कहा जाता है कि विंध्य शब्द की ही अपभ्रंश के कारण जो शब्द एक के बाद एक जो बदलते जाते हैं तो उसके कारण विंध्येला से ही bundela हो गए, और bundela जहां रहे उस क्षेत्र को ही बुंदेलखंड कहा जाने लगा। तो ये जो है आपको चीज यहां तक समझने आ गई होगी। तो देखा जाए तो आज जो bundela वंश पढ़ रहे हैं ये बहुत बड़ा रीजन है बुंदेलखंड का, जो हमने बात करी है। तो इसमें कुछ उत्तर प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट, कुछ मध्य प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट मिलकर आपका पूरा का पूरा बुंदेलखंड बनता है। जैसे कि दतिया की बात कर लें, टीकमगढ़ की बात कर लें, छतरपुर की बात कर लें, दमोह, पन्ना, सागर, ललितपुर, झांसी, हमीरपुर, महोबा, बांदा, छत चित्रकूट है, चित्रकूट का कुछ भाग एमपी में भी आ जाता है। जालौन की मैंने आपको बात करी, उरई की बात करी। ये वाला पूरा का पूरा बेल्ट जो है वो कैसा बेल्ट है, वो पूरा का पूरा बुंदेलखंड है। तो इसी रीजन पर जो है इन्होंने शासन किया है। तो देखा जाए तो आपको आगे चलकर बुंदेलखंड में अलग अलग bundela पढ़ने हैं, तो मैं आपको अलग अलग bundela पढ़ाऊंगा। अभी तो मैंने आज ओरिजिन की बात करी है और अभी हम थोड़ी सी बात करेंगे कि भाई इनका ओरिजिन हुआ क्यों, ऐसी क्या जो है परिस्थितियां उत्पन्न हुई थी कि bundela वंश की उत्पत्ति हो गई। एक तो हमने इनके रीजन समझे कि भाई नामकरण या इनमें रूलर्स कौन कौन आए, लेकिन आपको एग्जाम्स में लिखने आएगा तो कैसे लिखेंगे उस पर भी थोड़ी सी बात करूंगा। लेकिन अगर हम पढ़ेंगे तो भाई हम bundela कहाँ कहाँ के पढ़ेंगे, तो यहाँ पर बहुत अलग अलग शाखाएं हुई हैं बुंदेलाओं की, इनमें अलग अलग शाखाओं को देखेंगे। जैसे यहाँ वाला क्षेत्र है तो इस पर जो है भी आपका जो है इनको कहा जाता है टीकमगढ़ के bundela. इसके अलावा जो है दतिया के bundela भी है। दतिया के अलावा आपका यहाँ पर है जिसको कहा जाता है ओरछा के bundela. ओरछा के अलावा जो है आपका यहाँ पर पन्ना के bundela. तो अलग अलग मैं ब्रांचेस आपको पढ़ाऊंगा, टीकमगढ़ की, दतिया की, ओरछा की, पन्ना की, किस तरह से ये बाद में इनके पास चंदेरी भी गया था, ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे। बिल्कुल ओरछा में राम राजा मंदिर है, बिल्कुल बिल्कुल पढ़ेंगे, सारी चीजें पढ़ेंगे। आज हमारी जो पूरा डिस्कशन है वो ओरिजिन के ऊपर है, तो हमारी बात उस पर होगी। तो ये समझने वाली बात है। जैसे पन, अगर हम बात करें पन्ना वाली शाखा, तो इसी पन्ना वाली शाखा में चंपत राय हुए, छत्रसाल हुए, तो ये उसमें देखा जाएगा। ओरछा वाली शाखा में जब हम रुद्र प्रताप bundela की बात करेंगे, ये टीकमगढ़ वाली शाखा में आगे चलकर हम देखेंगे लड़ाई सरकार, हरई सरकार, ये जो थी ये सारी वहां पर जाकर बस गई थी। दतिया में अगर हम बात करेंगे तो वीर सिंह तो bundela थे, बाद में उनको ओरछा मिला था। ये सारी कहानियां समझेंगे। तो अभी हमने इनकी पॉलिटिकल हिस्ट्री नहीं समझी है, हमने इनका अभी जितना डिस्कशन किया है वो आपको मैंने ये समझाने के लिए किया है कि भाई जो bundela है वो एक्चुअल में थे कौन। तो उसका आंसर आप दे सकते हैं कि ये गढ़वाल वंश के ही सामंत थे, काशी में रहा करते थे, वहां से निष्कासित किया गया हेमकरण को, जगदास को या पंचम को। कहां गया? विंध्यवासिनी देवी के मंदिर मिर्जापुर में। वहां पर जो है तपस्या करने के बाद जब प्राण त्यागने वाला था तो विंध्यवासिनी देवी के ही आशीर्वाद से इनको कहा गया कि ये काफी प्रतापी शासक होंगे। तो फिर आकर बस गए जालौन में, महू माहोनी में। उसके बाद जो है अर्जुन पाल, अर्जुन पाल का बेटा वीरपाल, वीरपाल ने निष्कासित कर दिया सोहनपाल को। सोहनपाल ने मदद मांगी खंगार शासक जो है हुरमत सिंह से। हुरमत सिंह ने बेटी की शादी करने को कहा, लेकिन उसके बदले में उन्होंने मदद मांगी चौहान परमारों से और उनके खिलाफ युद्ध लड़ा। पुण्यपाल की मदद से किसको मार दिया? हुरमत सिंह को, और गढ़कुडर पर कब्जा कर लिया। इस गढ़कुडर में आगे चलकर ही रुद्र प्रताप bundela हुए। तो ये कहानी मैंने आपको बता दी। इसके अलावा bundela कहां कहां के पढ़ने हैं हमको, तो पन्ना के bundela, दतिया के bundela, ओरछा के bundela, टीकमगढ़ के bundela, ये सारी जगहों के पढ़ने हैं। बिल्कुल, अब ये तीन बजे जो होगी मेरी रोजाना क्लास होगी और हम मेंस के टॉपिक्स पर बहुत अच्छे से डिस्कशन करेंगे। तो यहां तक बात आपको समझ में आ रही होगी। अब देखा जाए तो हम आज पढ़ लेते हैं कि भाई रीजन ऑफ ओरिजिन, अगर आपको पेपर में आता है कि भाई इनके उत्पत्ति के क्या कारण थे, तो वो भी तो समझे हम कि भाई ये bundela किस तरीके से स्थापित हो गए। जब भारत में दिल्ली सल्तनत चल रही थी, चौहान वंश चल रहा था, गढ़वाल वंश चल रहा था, चंदेल वंश चल रहा था, तो ऐसी क्या परिस्थितियां हुई कि इस वंश को भी हम पढ़ते हैं और इसने अपना स्थान इतने बड़े बड़े वंशों में बनाया। तो इसके एक एक रीजंस देखते हैं। तो सबसे पहली जो एक लड़ाई हुई जिसको कहा जाता है बैटल ऑफ महोबा। महोबा की लड़ाई कब हुई थी? ग्यारह सौ बयासी में हुई थी। अब ये किसके बीच में हुई थी? तो ये हुई थी पृथ्वीराज सिंह चौहान तृतीय वर्सेस परमल। परमल को ही क्या कहा जाता था? परमार्दी देव कहा जाता था, परमार्दी देव चंदेल। और परमार्दी देव चंदेल, इस युद्ध का एक और नाम मिलता है जो यहां पर, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, इसी को कहा जाता है सिरसागढ़ का युद्ध। सिरसागढ़ का युद्ध जो था वो किसके बीच में हुआ था? पृथ्वीराज सिंह चौहान और परमार्दी देव चंदेल के बीच में लड़ा गया था। कब लड़ा गया था? ग्यारह सौ बयासी में लड़ा गया था। जब 1182 में ये लड़ाई हुई तो बताया जाता है कि भाई पृथ्वीराज सिंह चौहान ने किसको हरा दिया? परमार्दी देव चंदेल को हरा दिया। इनके दो सेवक थे जिनका नाम आला उदल है, इनका नाम सुना होगा, ये मैहर वाले आला उदल हैं। तो ये दोनों जो थे आला उदल, इसी युद्ध में मारे गए थे। पृथ्वीराज सिंह चौहान ने आला उदल को मार दिया था। तो उसके बाद चंदेल वीक हो गए थे। तो बेसिकली चंदेलों के बाद ही तो bundela आए। तो चंदेलाओं की जगह bundela आने का एक बहुत बड़ी वजह थी क्या? तो इनको हरा दिया था किसने? पृथ्वीराज सिंह चौहान ने। तो चौहानों ने इस क्षेत्र पर कब्जा कर लिया था।
बिल्कुल विकास, वो जो चीज़ें हमने पढ़ी हुई हैं, हम फिर से अब जो है चीज़ चालू करेंगे। और मैंने आज भी कहा है, आप लोगों को कुछ भी लगता है कि भाई ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पर सिंगल वे में ये क्लासेस चलेंगी, आप लोगों के सजेशंस मैं लूँगा। तो आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है कि आपको लगता है कि ये टॉपिक सर हमको याद नहीं हो रहा है या कहीं पर भी टफ लग रहा है, मेंस का कोई भी टॉपिक होगा तो उसको हम ज़रूर यहाँ पे कवर करेंगे धीरे धीरे प्लानिंग वाइज, कि जिससे आपकी प्रिपरेशन में कहीं ना कहीं मदद मिले। और मैं यहाँ पर एक और चीज़ बोलूँगा कि अगर आपको प्रीलिम्स में भी मदद चाहिए तो अब आप मध्य प्रदेश का प्रीलिम्स दो साल का उठाकर देख लीजिए, जिन्होंने भी मेंस के हिसाब से पढ़ाई करके रखी है उनको प्रीलिम्स में मदद मिल रही है। तो आप मेंस के हिसाब से अगर अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा। ये क्वेश्चंस में से छोटे छोटे जो फैक्ट्स निकलते हैं वो प्रीलिम्स में पूछ लिए जाते हैं। तो आप थोड़ा सा जो है दोनों एग्जाम्स, क्योंकि देखा जाए तो हम हमेशा मेंस के लिए भी कर रहे हैं तो हमें अगला प्रीलिम्स तो देना ही देना है, क्योंकि इंटरव्यू होगा, आपका मेंस का एग्जाम होगा, उसके बाद जो है सारी चीज़ें होंगी। तो ऐसा नहीं होता है कि आप रिस्क फ्री हो जाएं कि अगला प्रीलिम्स देना ही नहीं है, तो वो देना है। तो दोनों ही चीज़ों को बैलेंस बना के यहाँ पे मैं काम करूंगा, जिससे आपको कहीं पर भी नुकसान ना हो। और मेंस राइटिंग भी करनी है आपको, तो एक बहुत ही थोड़ा सा हेक्टिक काम होता है कि ये इसमें मन नहीं लगता है कि भाई आंसर पता होती हैं चीज़ें लेकिन लिखने का मन नहीं करता है, लेकिन वो चीज़ आपको स्टार्ट करनी है। तो इसका जो है मैं इसलिए मैंने शुरू में भी कहा है कि आपको रोज़ाना आंसर लिखने हैं, मुझे मेल करने हैं, मैं उनको चेक करूँगा और आपको भेजूंगा क्या इंप्रूवमेंट होना है। तो इस तरीके से हम आंसर राइटिंग प्रोग्राम को भी स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल हाँ, वहाँ पर पूजा भी होती है, उनके बारे में भी कहानी बात करेंगे। सर मेंस पेपर थ्री करा दीजिए। अगर मेंस पेपर थ्री की बात करिए, मेरी रोज़ाना सुबह आठ बजे क्लास आती है बेटा, तो उसमें मैं जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी मैं उसी तरह से पढ़ा रहा हूँ कि आपका मेंस का सिलेबस कंप्लीट हो। आप वहाँ पर देखिए, सिलेबस उठाकर देख लीजिए MPPSC का, तो वहाँ पर एक एक टॉपिक मैं लेकर चल रहा हूँ। तो आप मेंस के हिसाब से वहाँ से साइंस पढ़ सकते हैं। मैं तीनों सब्जेक्ट कवर कर रहा हूँ। दिन के दो बजे ट्यूसडे के दिन मैं जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी ले रहा हूँ, और अभी एक और मैं नया सेशन चालू करने वाला हूँ जिसमें मैं Geography का भी मेन्स राइटिंग आपको करवाऊंगा। अलग से एक टाइम हम लेंगे जिसपे आपको वो भी मदद मिलेगी। तो डोंट वरी, ये वाला जो सेशन है तीन बजे वाला, ये एमपी को डेडिकेटेड है। सुबह आठ बजे वाला जो सेशन मैं ले रहा हूं वो पूरा साइंस को है, तो यूनिट पेपर थ्री जो है वहां से कवर हो जाएगा आपका। इसमें हम जितने भी एमपी स्पेसिफिक टॉपिक्स हैं या एमपी के आसपास जो भी लगेगा उसको कवर कर देंगे। साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले में साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़ेंगे। इसके अलावा कुछ दो तीन दिनों में मैं ग्यारह बजे एक सेशन लेकर आऊँगा जिसमें हम Geography के, जो Geography का एक सेशन मेरा कल होता है, सैटरडे को होगा मेरा कल सेशन, वैसे ही आपका एक अलग से मेन्स राइटिंग के ऊपर भी मैं सेशन लेकर आ रहा हूँ। तो डोंट वरी, आप जो भी सब्जेक्ट्स हैं उनके वहां पर सजेशन जरूर लिखिए। लेकिन इसमें जो है एमपी का थोड़ा सा पोर्शन छूट रहा था, प्रीलिम्स के पहले मैंने काफ़ी लेक्चर्स लिए थे, कई बच्चे बार बार बोल रहे थे कि सर वो लेक्चर्स नहीं आ रहे हैं, तो उसके बाद ये इसलिए तीन बजे का हमने टाइम यहाँ पर सेट किया है, तो इस पर आपको रेगुलर बेसिस पर मिलेगा।
बिल्कुल, तो वो भी क्लास देखते रहिए। तो यहां तक देखिए, एक बहुत बड़ा कारण बना चंदेलों का हारना। चंदेल बहुत बड़े पावर थे, चंदेल जो है इतने बड़े पावर थे कि गुर्जर प्रतिहारों को हराने लगे थे, कलचुरियों को हराने लगे थे, परमारों को हराने लगे थे। तो इनका काफी दबदबा था बुंदेलखंड वाले क्षेत्र में। लेकिन बाद में जब ग्यारह सौ बयासी में महोबा का युद्ध हुआ, जिसको सिरसागढ़ का युद्ध कहा जाता है, पृथ्वीराज सिंह चौहान ने किसको हरा दिया? तो पृथ्वीराज सिंह चौहान ने परमार्दी देव अलाउद्दीन को यहां पर हरा दिया। तो एक बहुत बड़ा कारण बना कि जब कोई जगह खाली होगी तो वहां पर कोई ना कोई आकर तो उभरेगा। तो बुंदेलखंड या बुंदेल वंश का आने का एक बहुत बड़ा कारण चंदेलों की समाप्ति थी। दूसरा कारण अगर हम बोलें तो बैटल ऑफ तराइन। जब आपका ग्यारह सौ इक्यानवे में फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन हुआ, तो फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन में पृथ्वीराज सिंह चौहान तो जीत गए और इनसे गलती हुई, इन्होंने मोहम्मद गौरी को छोड़ दिया। लेकिन मोहम्मद गौरी फिर आ गया युद्ध करने में। ग्यारह सौ बानवे में सेकेंड बैटल ऑफ तराइन हुआ। जब सेकेंड बैटल ऑफ तराइन हुआ तो सेकेंड बैटल ऑफ तराइन में मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज सिंह चौहान को हरा दिया। तो जो चौहानों ने जगह जीती थी कहाँ की, महोबा की, कालिंजर की, वो तो पृथ्वीराज सिंह चौहान हार गए। पृथ्वीराज सिंह चौहान हार गए मतलब चौहान यहीं से समाप्त हो जाते हैं सेकेंड बैटल ऑफ तराइन से। तो इसके बाद जो है बुंदेलाओं को और अवसर मिल गया किसका, कि इस जगह पर जो है अपना दबदबा दिखाने का। इसके बाद क्या मिलता है, तो इसके बाद मिलता है कि अगर हम बात करेंगे तो पंद्रह सौ के बाद आपका बुंदेल जो राजा थे उनका अलग परचम फैला था, जिसमें मैंने आपको अभी शुरुआत में बताया था एक शासक के बारे में जिसका नाम क्या था, रुद्र प्रताप bundela. ये पंद्रह सौ से बाद में आया। ये सोहनपाल के ही वंश में हुआ था, जिन्होंने क्या बनाया, एक जगह और बनाई जिसको हम ओरछा कहते हैं, और इनकी एक तो गढ़कुंडार थी ही। तो ये जो शासक थे ये किस काल में आए, फिफ्टीन हंड्रेड प्लस में आए। और अगर हम बात करें, यहाँ पर हम बाइगोट्री कह रहे हैं, कट्टरता कह रहे हैं, ये किसके द्वारा फैलाई गई थी, तो एक रूलर था दिल्ली सल्तनत का जिसका नाम था सिकंदर लोधी। तो सिकंदर लोधी जो है ये रूल करता है फोर्टीन एटी नाइन से फिफ्टीन सेवनटीन तक, चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह तक। तो बताया जाता है कि जब आपका <clears throat> सिकंदर लोधी गद्दी पर बैठा तो उस सम, उस उससे पहले क्या होता था कि जो भी दिल्ली सल्तनत पे शासन करता था वो पूरे भारत पे अपना दबदबा दिखाता था, उसकी लोग जो छोटे-छोटे राजा महाराजा थे उनकी बात माना करते थे। लेकिन जब सिकंदर लोधी शासन बनता है, शासक बनता है, सुल्तान बनता है, तो सिकंदर लोधी की माँ बताई जाती थी हिंदू थी, मतलब बहलोल लोधी की जो पत्नी थी वो कौन थी, वो एक हिंदू थी। तो जब ये शासक बना तो इसको एक डर था कि भाई मेरे को सब लोग जो है ये कहेंगे कि इनकी माँ हिंदू है, इसलिए हिंदुओं के प्रति जो है काफ़ी जो है दया भाव रखता है। तो उसने क्या किया, सिकंदर लोधी ने कट्टरता वाली पॉलिसी अपनाई, बाइगोट्री पॉलिसीज अपनाई, और इसने जजिया लगा दिया ब्राह्मणों के ऊपर भी। तो सबसे पहली बार जो जजिया था वो किसके ऊपर लगाया गया, ब्राह्मणों पर। तो ब्राह्मण्स पहले छूट थी, वैसे जजिया कर जो है आपको अरबियों के समय से मिल रहा है। जब मोहम्मद बिन कासिम आया था, दाहिर को हराया था, तो 712 के अराउंड से जजिया चालू हो गया था सिंध वाले क्षेत्र में, लेकिन कभी भी उस पर जो है ब्राह्मणों पर नहीं लगाया जाता था। उसमें कई लोगों को छूट थी, छोटे बच्चे को छूट थी, जो अपंग थे, जिन दिव्यांग थे, जिनके हैंडीकैप लोग थे, उनको छूट हुआ करती थी। इसके अलावा महिलाओं को छूट हुआ करती थी, ब्राह्मणों को छूट हुआ करती थी, जो नहीं कमाते थे उनको छूट हुआ करती थी। लेकिन जब सिकंदर लोधी दिल्ली की गद्दी पर बैठा तो उसने ब्राह्मणों के ऊपर भी क्या लगाना चालू कर दिया, जजिया कर लगाना चालू कर दिया। और उसकी जो पॉलिसीज थी वो कैसी थी, तो वो ऐसी पॉलिसीज थी जो एंटी हिंदू थी, क्योंकि उसकी मां हिंदू थी तो वो दिखाना चाहता था कि मैं बहुत ही कट्टर मुसलमान हूं, तो इस तरह की पॉलिसीज अपनाने लगा। तो इससे क्या हुआ, जो लोग थे, देखिए कोई भी शासन चल रहा है, कोई भी देश की डेमोक्रेसी चल रही है, या वहां पर कोई भी बड़ा सा बड़ा राजा हुआ है, तो प्रजा जब तक शांत रहती है तब तक राजा बना रहता है। लेकिन अगर लोगों का किसी को सपोर्ट मिलने लगता है तो वो भी उभर कर आ जाता है। चाहे आप बांग्लादेश की History पढ़ लीजिए, चाहे इंडिया के बहुत सारे चीजें देखिए, चाहे यूरोप के अंदर बेल्जियम की कहानी पढ़ लीजिए, चाहे फ्रांस की कहानी पढ़िए। फ्रांस में लुई को, लुई फिफ्टीन को हटना पड़ा। क्यों हटना पड़ा? क्योंकि प्रजा जो है बगावत पर उतर आई थी। तो देखा जाता है सिकंदर लोदी की एक जो बहुत बड़ी जो बाइगोटरी पॉलिसीज थी, कट्टर की नीति थी, उसके कारण ये बुंदेलखंड के जो क्षेत्र में जो लोग थे इन्होंने bundela वंश को जो है आगे बढ़ाया, क्योंकि ये जो वंश था उनके फेवर में काम कर रहा था। तो लोगों की यहां पर एकता देखने मिलती है किसके प्रति, जब सिकंदर लोदी की कट्टर जो पॉलिसीज थी वो यहां आने लगी, तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण बना कि रुद्र प्रताप bundela काफी फेमस रूलर के तौर पर जाने जाते हैं। तो हम सोहन पाल की बात तो करते हैं क्योंकि इन्होंने कहीं ना कहीं बेस बनाया, लेकिन उतने ही जरूरी कौन है, रुद्र प्रताप bundela, जिन्होंने इनका विस्तार जो है काफी क्षेत्र में करना चालू कर दिया। तो bigotry policies of Sikandar Lodi भी एक रीजन हो सकता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये लोग जिस क्षेत्र पर रहते थे यहाँ पर जंगल बहुत थे, तो इनके लिए आसान था गुरिल्ला वॉर करना। गुरिल्ला युद्ध क्या होता है, जैसे आज भी आप देखते हैं नक्सली हमले जो होते हैं वो कहाँ पर होते हैं, नक्सली हमेशा जंगल में छिपकर जो है अटैक करते हैं, तो उससे उनको एक बेनिफिट होता है कि उनको कोई देख नहीं पाता है। तो एक जो बहुत बड़ा कारण था बुंदेलाओं के लिए कि यहाँ पर जो है जंगलों में छुपकर ये युद्ध लड़ते थे, तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण बना इनकी उत्पत्ति का। तो हमने यहां पर अलग-अलग कारण भी देख लिए। सबसे पहला कारण बताया कि भाई चंदेलों का समाप्त होना, महोबा का युद्ध, सिरसागढ़ का युद्ध, इसके अलावा तराइन के युद्ध में पृथ्वीराज सिंह चौहान का जाना, फिर दिल्ली सल्तनत का आना और दिल्ली सल्तनत के अधीन इनको शासन करना। लेकिन दिल्ली सल्तनत में जब सिकंदर लोदी आ गया तो लोगों ने बगावत करना शुरू कर दी, क्योंकि उसकी कट्टरता की नीति थी। इसके अलावा ये गुरिल्ला युद्ध भी कर सकते थे। तो ये सारे रीजन आप Origin of Bundelas में दे सकते हैं। तो कल के लिए जो है आपको मुझे मेल करना है, मतलब कल तो मैं इसके आगे बताऊंगा, इनकी पॉलिटिकल History बताऊंगा। तो आज का जो क्वेश्चन है इसको जल्दी से नोट कर लीजिए।
और जो है इसको आपको आंसर करके मुझे मेल करना है। जितने भी सीरियस एस्पिरेंट्स हैं जो आंसर राइटिंग करना स्टार्ट कर रहे हैं, मैं सबके आंसर्स बाय चेक करूंगा। तो इस क्वेश्चन को देख लीजिए, ये फाइव मार्कर क्वेश्चन है जिसमें फिफ्टी वर्ड्स यूज करना है, फाइव टू सिक्स लाइंस, और यहां पर आपको बताना है what are the reasons of origin of Bundela, Bundela की उत्पत्ति के क्या कारण थे, ये आपको बताना है। तो इसमें जो है ध्यान रखना है किस चीज का, वर्ड लिमिट का। तो ऐसा नहीं हो कि आपने आज बहुत सारा पढ़ लिया, आपको बहुत सारी कहानियां पता चल गई, तो आप जो है एकदम भावनाओं में बह जाएं। तो अपने आप पे कंट्रोल करना है और अच्छे से आंसर लिखना है। तो होप कल मिलेंगे इसी के बाद अगले टॉपिक में। इसके अलावा जो मेल आईडी दी हुई है इस पर आप मेल कर देंगे और <clears throat> इस लेक्चर की पीडीएफ मैं टेलीग्राम ग्रुप पे अपलोड कर दूंगा, तो वहां से उस चीज को डाउनलोड कर लेंगे। तो होप सारी चीजें आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी। Thank you very much for watching this, have a great day.